मैंने लाखों लोगों को देखा है बदलते हुए, जिन्होंने भागवत सुनी है उनका जीवन भागवत सुनने के पहले कुछ और था और भागवत सुनने के बाद उनका पूरा जीवन बदल गया। भागवत जी से जुड़ने के बाद भक्तिमय तो हुआ, धन धान्य भी मिला। मैं आपको आज लिखित में दे सकता हूं कि जो भागवत श्रवण करता है उसके जीवन में कभी लक्ष्मी की कमी नहीं होती। हमारी तो संप्रदाय ही माता लक्ष्मी से चली है, इसलिए हमारी संप्रदाय का नाम ही shri संप्रदाय है, shri परंपरा। हम shri वैष्णव परंपरा से हैं। shri मतलब लक्ष्मी, हमारी तो सच्ची की लक्ष्मी माता है। तुम तो आरती में गाते हो ओम जय लक्ष्मी माता, लेकिन मैं आपसे निवेदन कर दूं कि जो भागवत सुनता है उससे माता लक्ष्मी प्रसन्न होती है। और आप सिर्फ भागवत सुनिए, आप मन लगा के काम करेंगे, कथा सुनते रहेंगे, भगवान की कृपा होगी। मेहनत हमारी तब तक सफल नहीं होती जब तक मेहनत के संग भगवान की कृपा ना हो। तो भागवत सुनने वालों पर ही भगवान की कृपा होती है। अब आप कहें महाराज जी ये संसार तो भगवान ने ही बनाया, सभी भगवान के बच्चे हैं, तो भगवान की कृपा सब पर होनी चाहिए ना जी। एक बाप के चार बेटे हैं, एक बेटा बाप की सेवा करता है और तीन बेटे बाप को गालियां देते हैं, तो बताओ बाप की कृपा किस पर होगी? बोलो, बाप अपनी बची हुई संपत्ति किसे देगा? तीन को देगा जो गालियां देते हैं, उसको देगा जो, अरे एक संसार का बाप, सामान्य बाप सेवा करने वाले बेटे को ज्यादा महत्व देता है। उसी प्रकार भगवान के सभी बेटे हैं, पर जो भगवान की सेवा करते हैं सच्चे मन से, भगवान उन्हें सारा हिस्सा दे देते हैं। मेरा ये तू ले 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 जा, मेरा बेटा है ना, ले जा ले ले। भगवान अपनी प्रॉपर्टी के अधिकार दे दे, ले तू ले ले। और भगवान तो लक्ष्मी पति है, उनके पास तो कमी है नहीं। तुम्हें तो केवल बेटे बनने की जरूरत, तुम बेटा बनते ही नहीं हो। अच्छे वाले बेटे, नालायक बेटे ना बनना, अच्छे वाले बनना।
लक्ष्मी माँ कहीं नहीं जाएंगी आपको छोड़ के, वो तुम्हारी माँ है। माँ अपने बेटे को कभी नहीं छोड़ सकती। तुम एक बार कहो तो कि हे श्रीमन नारायण हम आपके हैं, एक बार प्रार्थना तो तुम्हें धन चाहिए ना, मिल जाएगा, पर उसके पहले तुम्हें कहना पड़ेगा, हे श्रीमन नारायण, हे श्याम सुंदर, मैं आपका हूं, मैं आपकी हूं, मुझे स्वीकार कर लो। जिस दिन भगवान आपको स्वीकार कर लेंगे, आप दुखी तब तक हैं जब तक भगवान ने आपको स्वीकार नहीं किया। और स्वीकार कब तक नहीं करेंगे? सुदामा जी तब तक दुखी थे जब तक वो स्वयं चलकर द्वारिका नहीं गए। भगवान कहते हैं तुम बहुत बड़े भक्त हो माना की, पर तुम्हें चलकर आना पड़ेगा, मेरे लिए कदम बढ़ाने होंगे।